Hello everyone, welcome back to my YouTube channel Fantasy Tips. Friend, इस वीडियो में हम बात करेंगे RCB versus Delhi. RCB versus Delhi का ये मैच फ्रेंड ये खेला जाएगा एम चिन्नास्वामी स्टेडियम बेंगलुरु में, ठीक है। ये बेंगलोर का होम ग्राउंड मैच है और ये विराट कोहली का फेवरेट ग्राउंड है, ठीक है फ्रेंड। तो इस वाले मैच में पिच कैसा होने वाला है, कौन कौन से प्लेयर चलने वाला है, कौन कौन से प्लेयर पे हम रिस्क लेना चाहिए, ग्रैंडली का गेम चेंजर कौन कौन से प्लेयर बन सकता है, सारा कुछ आप जो है इस वीडियो में जानने वाले हैं। तो वीडियो के साथ बने रहिएगा और वीडियो को एक लाइक, चैनल को सब्सक्राइब, साथ में टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लीजिएगा, ठीक है फ्रेंड। चलिए फ्रेंड, हम पहले स्टार्ट करते हैं कि आरसीबी वर्सेज दिल्ली, इन दोनों का जब मैच होता है आपस में, ये दोनों टीम जब आपस में मैच खेलते हैं तो कौन-कौन से प्लेयर, बैट्समैन, बॉलर इम्पोर्टेंट रहते हैं, पहले वो रिकॉर्ड हम जानते हैं, उसके बाद ग्राउंड का हम रिकॉर्ड जानेंगे, उसके बाद हम प्लेयर का रिकॉर्ड जानेंगे, उसके बाद किसको किसको रखना चाहिए वो सारा कुछ जानेंगे। चलिए वीडियो को हम यहाँ पे स्टार्ट करते हैं, ठीक है। आरसीबी वर्सेस दिल्ली का मात्र एक मैच हुआ है, वो पिछले सीजन में सत्ताईसवां मैच, वो भी जो मैच हुआ है अनबिलीवेबल मैच, सौ क्रेडिट का टीम बना है वह जो मैच हुआ है पिछले साल का। अभी इस साल का जो है पहला मैच है और पिछले साल बस मात्र एक ही मैच हुआ है, ठीक है। लेकिन वह जो टीम बना है सौ क्रेडिट का, जो कि मतलब कि बनता ही नहीं है लेकिन बना हुआ है सौ क्रेडिट का, ठीक है। फिर से बनने वाला नहीं है, आप ये मत सोचिएगा कि सौ क्रेडिट का बन सकता है। यहाँ पे सौ क्रेडिट में आप देख सकते हैं कि साढ़े आठ के क्रेडिट के चार प्लेयर आए हैं, नौ क्रेडिट के दो और साढ़े नौ के यहाँ पे देखेंगे तो चार, जबकि साढ़े नौ का इस समय जो है चेंज कर दिया गया है, वो बहुत कम देखने को मिलेगा, दस क्रेडिट का भी प्लेयर नहीं मिल रहा है, ठीक है। चलिए फ्रेंड, यहाँ पे दोनों का अगर आपस में रिकॉर्ड अगर देखा जाए तो आप अनुमान लगाएंगे कि अगर आरसीबी की टीम पहले बैटिंग करती है तो आरसीबी का स्थिति खराब हो सकता है, ठीक है। पहले बैटिंग करती है तो आरसीबी का स्थिति खराब हो सकता है, जिसमें विराट कोहली और फाफ डुप्लेसिस ये दोनों बैट्समैन का जो है स्थिति खराब कर सकता है दिल्ली की टीम, ठीक है। रिकॉर्ड के अनुसार मैं बता रहा हूँ, जिसमें अक्षर पटेल को रखना ही रखना है अगर फर्स्ट बॉलिंग होती है तो, ठीक है, ये बात ध्यान दीजिएगा। अक्षर पटेल दिल्ली के तरफ से दिल्ली की फर्स्ट बॉलिंग होती है तो रखना है।
शार्दुल ठाकुर थे पिछले सीजन, अभी चेंज हो गए हैं, ठीक है। तो इस वाले मैच में लेफ्ट हैंडर रखना है अगर आरसीबी की टीम पहले बैटिंग करती है, या बोले लेफ्ट हैंडर आरसीबी के सामने रखना है आपको, ठीक है। लेफ्ट हैंडर बॉलर दिल्ली में एम रहमान या देखिए एक कोई और भी बॉलर फास्टर बॉलर आ सकते हैं, वो मैं बाद में बताने वाला हूँ। उसके बाद देखिए इस टीम के सामने फर्स्ट बैटिंग होता है तो मैक्सवेल जो है स्कोर किए हैं, मैक्सवेल इंपॉर्टेंट है। बाकी सिराज को भी यहाँ पे विकेट मिला हुआ है, ये बात ध्यान दीजिएगा। सिराज जो है विकेट मिला हुआ है और हेजलवुड तभी नहीं है। एस अहमद ठीक है, कुछ खास नहीं है, लेकिन दिनेश कार्तिक यहाँ पे अच्छा स्कोर खेले हैं इस टीम के सामने। फर्स्ट बैटिंग होता है तो दिनेश कार्तिक अच्छा खेल सकते हैं, ये बात ध्यान दीजिए, रिकॉर्ड बता रहे हैं, ठीक है। जब टॉप ऑर्डर ढहेंगे तभी जो है दिनेश कार्तिक इस प्रकार से खेल सकते हैं, लेकिन वह स्टेडियम अलग था, वानखेड़े का स्टेडियम था, ये स्टेडियम अलग है। वार्नर, इन दोनों का जब मैच होता है वार्नर का शानदार परफॉर्मेंस निकल के आया है, ये भी ध्यान दीजिए, वाइस कप्तान बने, ठीक है। पृथ्वी शॉ का कुछ खास नहीं है और इस सीजन में पृथ्वी शॉ का फ्लॉप होने का एक रिकॉर्ड बन गया, ठीक है ना। इतना मतलब रिकॉर्ड अभी तक इनका था ही नहीं कि वो लगातार ऐसे फ्लॉप चले जाए। एक से दो मैच फ्लॉप होते थे उसके बाद ये बड़ा स्कोर कर जाते थे। पिछले ही सीजन का आप देखिए बॉयज़ कप्तान, सेकंड बॉयज़ कप्तान ये सब बने हुए हैं। तो पृथ्वी शॉ भी इस टीम के सामने कुछ खास नहीं कर पाया, इनका विकेट सिराज कहीं निकाल करके चला जाएगा, ऐसा भी हो सकता है। अगर आप पृथ्वी शॉ को रख रहे हैं या फिर वार्नर, इन दोनों को एक साथ रख रहे हैं तो देखिए पिछले रूल के अनुसार जो है विराट कोहली और पृथ्वी शॉ ड्रीम टीम का हिस्सा है। अभी नए रूल के अनुसार देखा जाए तो ये दोनों को जो है उठा करके बाहर कर दिया जाएगा। तो पच्चीस तेईस तेईस ये सब पॉइंट वाले प्लेयर नहीं चाहिए, ठीक है। तो ये दोनों रूल के अनुसार नए रूल के अनुसार दोनों ड्रॉप माना जाएगा, ठीक है। तो ये दोनों ड्रॉप ही हैं समझिए। अभी चलिए फ्रेंड, ये तो आप देखिए, अब बाकी यहाँ पे ऋषभ पंत जो कि है ही नहीं, ऋषभ पंत चोटिल है, हालांकि इस टीम के सामने अच्छा कर रहे हैं ऋषभ पंत, ठीक है। अभी हम चलते हैं ग्राउंड पे, वो ग्राउंड जहाँ पे मैच हुआ है वहाँ पे क्या स्थिति है प्लेयर का, ठीक है। तो ग्राउंड पे यहाँ पे हम आते हैं तो इस ग्राउंड पे बेंगलोर की टीम दो मैच खेल चुकी है, ठीक है। दोनों मैचेज आप देख सकते हैं यहाँ पे। एक जो मैच हुआ है इनका पांचवा मैच हुआ है, तो पांचवा मैच आप देखिए। तो पांचवा मैच में अगर आप देखेंगे तो बेंगलोर की टीम पहले बॉलिंग करता है तो अभी विराट कोहली यहाँ पे बॉयज़ कप्तान और डुप्लेसिस, ये दोनों जो है एक साथ, यही दोनों तो टीम का जान है, दोनों जो है एक साथ चले हुए हैं, ये बात ध्यान दीजिएगा। और मैच को विन करा के भी आए हैं और इनका फास्टर बॉलर जो भी है एक साथ यहाँ पे वर्क किए हुए हैं, ठीक है।
चार बॉलर एक साथ आए हैं इस एक स्पिनर के साथ, ये बात ध्यान दीजिएगा, ठीक है। और इस अगर बेंगलोर की टीम का बॉलिंग होता है तो जो भी टीम बैटिंग करेगा उसका टॉप ऑर्डर ढहाना है, ठीक है। इस इस पिच पे, इस ग्राउंड पे और इस ग्राउंड के अनुसार देखा जाए तो फास्टर बॉलर को यहाँ पे मदद है, फास्टर बॉलर को 80 परसेंट मदद है जो भी मैच हुए हैं उसके अनुसार। अभी हम चलेंगे आपको दिखाएंगे दूसरा मैच, जो दूसरा मैच हुआ है उसमें भी आपको सेम ऐसे ही देखने को मिलेगा, वहाँ पे भी फास्टर बॉलर को मदद है, ठीक है। चलिए हम यहाँ पे आते हैं दूसरे मैच के पास और दूसरे मैच पे एक और बात ध्यान दीजिएगा, बेंगलोर की टीम फर्स्ट बैटिंग भी की हुई है, ये जो जो मैच देख रहे हैं उसमें उसमें भी जो है इनका अच्छा खासा रिकॉर्ड है, ठीक है। यहाँ पे देखिए इसमें जो है इनका हुआ है बैटिंग, ठीक है। और इस बैटिंग में और एक और बात देखिए, ये जो पीछे यहाँ पे हाई स्कोर दोनों मैचेज में देखने को मिले हैं, हाई स्कोर बने हुए हैं, ठीक है। 180 70 के ऊपर में है, आपको सोचना होगा 200 ये सब सोचना होगा, हाई स्कोरिंग मैच हुए हैं, ठीक है। अब यहाँ पे देखिए, यहाँ पे भी फर्स्ट बैटिंग में ये दोनों जो है अच्छे परफॉर्मेंस किए हुए हैं, यानी कि ये पिच जो है इन दोनों को सूट करता है, कहीं हो जाए, हो सकता है मतलब फिर से ये कर जाए। लेकिन देखिए यहाँ पे मैक्सवेल भी किए हैं और इनके साथ जो है तीन बॉलर लेकर आए हैं, जिसमें सिराज तो कॉमन प्लेयर बन गए हैं, ठीक है। सिराज यहाँ पे भी आए हैं, हर्षल पटेल, ये दोनों कॉमन है, और डब्ल्यू पार्नल ये लेफ्ट हैंडर बॉलर है, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे देखेंगे तो सेकेंड इनिंग में फिर से जो है ये टीम जो है ओपनर दोनों ड्रॉप हो गए हैं। तो ये है फ्रेंड एम चिन्नास्वामी बेंगलोर का रिकॉर्ड, ठीक है। अब ये तो आप रिकॉर्ड जान गए, अभी हम आते हैं, अभी हम लोगों को जो है ग्रैंड लीग के अनुसार क्या करना चाहिए, क्या सोचना चाहिए, किस प्रकार से चलना चाहिए, ठीक है। रिकॉर्ड तो ये हो गया, ठीक है। अब तो रिकॉर्ड के अनुसार भी जो है आप टीम बना सकते हैं, लेकिन मैं जो बोल रहा हूँ वैसा भी हो सकता है, वैसे भी आप जा सकते हैं, उस दोनों को आप देख सकते हैं। देखिए दिनेश कार्तिक, आरसीबी की बैटिंग होता है तो कार्तिक को ट्राई करेंगे, क्योंकि टॉप ऑर्डर देखिए बहुत मैक्सिमम सभी लोग जो है क्या करने वाले हैं, विराट कोहली को भी रखेंगे, डुप्लेसिस को रखेंगे, वार्नर को रखेंगे, तीनों को रखने वाले हैं, और तीनों एक साथ चल जाए बहुत कम चांस है, तीनों एक साथ चलेंगे। अब मैं यहाँ पे पांडे को रखेंगे, ये बहुत कम चांस है कि चलेंगे, ये तीन फ्लॉप होने वाला है, यहाँ से प्लेयर जरूर फ्लॉप होने वाला है। देखिए एक तो जोड़ी टूटने वाला है विराट कोहली फाफ डुप्लेसी का टूट सकता है, कप्तान वाइस कप्तान आप लेकर के चल रहे हैं तो थोड़ा सा गलत होगा, ठीक है, ग्रैंड लीग के हिसाब से। लेकिन पिच के तो यही बोलता है कि इन दोनों का शानदार परफॉर्मेंस है, लेकिन ये जो है गलत हो सकता है, इन दोनों का जो है टूट सकता है, लेकिन शायद अगर कहीं नहीं टूटे तो एक बात ध्यान दीजिएगा, अगर आप विराट कोहली और फाफ डुप्लेसिस दोनों को लेकर के चल रहे हैं तो आपको करना क्या होगा, सिंपल सा, ठीक है, नॉर्जे को ड्रॉप करना होगा, कुलदीप यादव को भी ड्रॉप करना होगा। ये दो बॉलर को आपको ड्रॉप करके चल, चलना होगा, ठीक है। कुलदीप यादव, नॉर्जे और मुकेश कुमार को भी चाहे तो ड्रॉप कर सकते हैं। तीन बॉलर को भी ड्रॉप कर सकते हैं। यहाँ पे आप अक्षर पटेल को ले सकते हैं या फिर कोई एक दो ही बॉलर लेकर के जा सकते हैं, एक ऑलराउंडर एक बॉलर, ठीक है। सबसे पहले तो आप नॉर्जे को ड्रॉप करना होगा, ठीक है, क्योंकि इनका सामना तो उन्हीं लोगों से होगा। या फिर ऐसा होगा, देखिएगा इस वाले मैच में दिल्ली लेफ्ट हैंडर बॉलर इनका रहमान बॉलर है, ठीक है, एम रहमान विकेट निकाल कर लेकर चला जाए। या फिर इस वाले मैच में आपको यहाँ पे इनका एक और लेफ्ट हैंडर है खलील अहमद, ये खेल सकता है ये वाले मैच में, ठीक है, कहीं इनको जो है विकेट मिलेगा आरसीबी का, ठीक है, क्योंकि इस टीम के सामने right hander right hander right hander है, ठीक है, तीन चार राइट हैंडर है। तो वो तो देखिए खेलते हैं कि नहीं, लेकिन मेरा अनुमान है कि कहीं विकेट ड्रॉप होने वाला है। वार्नर देखिए लगातार परफॉर्मेंस चल रहा है वार्नर का भी, ये प्लेयर भी इस वार्नर का जो कमजोरी है वो स्पिनर बॉलर है, ठीक है, स्पिनर बॉलर इनका जो है कमजोरी है। तो ब्रेसवेल इनका विकेट निकाल सकते हैं या फिर के शर्मा निकाल सकते हैं, लेकिन ये लोग पावर प्ले में आएंगे नहीं, ये भी बात ध्यान देना है, ठीक है। तो Warner, Faf du Plessis, Virat Kohli grand league में एक साथ लेकर के चलना थोड़ा सा मतलब कुछ अलग हो जाएगा। और देखिए पृथ्वी शॉ ग्रैंड लीग का गेम चेंजर पृथ्वी शॉ बन सकते हैं, कहीं जो है इस टीम के सामने स्कोर कर जाए, ठीक है। तो पृथ्वी शॉ अगर फर्स्ट बैटिंग होता है तो ज़्यादातर चांस होता है कि ये बड़ा पारी मतलब जल्दी रन करता है, ये पार्टी जल्दी रन करने के चक्कर में आउट हो जाते हैं। तो यह ध्यान दीजिएगा वार्नर को ड्रॉप कर रहे हैं तो पृथ्वी शॉ को लेकर के चल सकते हैं, या फिर वार्नर शो का एक साथ जो है कॉम्बिनेशन बना करके चल सकते हैं, ऐसे भी आप चल सकते हैं, ठीक है। और यहाँ पे बात किया जाए विराट कोहली और फाफ डुप्लेसिस का, अगर इनकी टीम जो है सेकेंड बैटिंग करता है तो दोनों को एक साथ ड्रॉप कर सकते हैं, रिस्क ले सकते हैं, ठीक है। इनके फास्टर बॉलर को रख सकते हैं, ये खलील अहमद या फिर रहमान, इनका जो भी ओपनर पावर प्ले का बॉलर है ये कर सकते हैं। चांस कम है लेकिन ऐसा ट्राई कर सकते हैं, ठीक है। बाकी अक्षर पटेल, वार्नर, पटेल को तो बॉलिंग ऑप्शन में रखना ही रखना है, पटेल लेफ्ट हैंडर है, विकेट निकाल सकते हैं, ठीक है, ये बात ध्यान दीजिए, पटेल को रख लेना है। अब देखिए फ्रेंड, यहाँ पे मनीष पांडे हैं, डेविड वार्नर है, तो दोनों को एक साथ ट्राई नहीं करना है ग्रैंड लीग के अनुसार, ठीक है। विराट कोहली है, फाफ डुप्लेसिस है और मैक्सवेल है, इन तीनों को एक साथ आपको ग्रैंड लीग के अनुसार अनुसार ट्राई नहीं करना है, विराट कोहली, फाफ डुप्लेसिस और मैक्सवेल, ठीक है। और ख़ासकर अगर इन तीनों को ट्राई कर रहे हैं तो फिर सिराज को एक साथ ट्राई नहीं करना है, चारों को रख रहे हैं तो फिर आपका ग्रैंड लीग तो आप ऐसे सोच रहे हैं कि जीत जाएंगे तो वो गलत हो जाएगा, ठीक है।
आपको तो ड्रॉप करके चलना ही चलना होगा, ठीक है। ये यहाँ पे देखिए Faf du Plessis, Virat Kohli, Maxwell, Siraj. Siraj का मतलब है, सिराज को रखने का सिंपल सा और सीधा मतलब है, ठीक है, कि इनका ओपनर को आउट करके जाएगा सिराज, या फिर खुद फ्लॉप होगा या फिर विकेट लेकर के जाएगा। ये बात ध्यान दीजिए, खासकर ये सेकेंड इनिंग में अगर बेंगलोर की टीम फर्स्ट बॉलिंग करता है, अगर आप सिराज को रख रहे हैं तो फिर आप जो है वार्नर को भी ड्रॉप कर सकते हैं, ठीक है, पृथ्वी शॉ को भी ड्रॉप कर सकते हैं, दोनों को ड्रॉप कर सकते हैं। वैसे भी पृथ्वी शॉ आउट हो रहे हैं तो वो कहीं आउट हो जाए, या फिर वार्नर को ड्रॉप करके पृथ्वी शॉ को रख सकते हैं। दोनों ओपनर को एक साथ आप मत रखिएगा, फिर सिराज को भी मत रखिएगा। सिराज ऐसा बॉलर है, या तो आएगा तो आउट करके जाएगा या फिर खुद वो बाहर हो जाएगा, ठीक है। इसके बारे में आप ध्यान से समझिएगा, सिराज का रिकॉर्ड का मुझे पता है, वो खुद रहेगा या फिर किसी और को बाहर करके जाएगा। तो बस यही है फ्रेंड, दिनेश कार्तिक को फर्स्ट ट्राई कर सकते हैं, ठीक है। बाकी एस खान ऑप्शन वही है, दिनेश कार्तिक अच्छा है विकेट कीपर सेक्शन में। और बाकी यहाँ से बैटिंग सेक्शन से मैं यही कहूँगा कि आप पॉल को ट्राई कर सकते हैं, ठीक है। पॉल, पृथ्वी शॉ इस तरह से ट्राई कर सकते हैं, वार्नर और पृथ्वी शॉ ऐसे भी ट्राई कर सकते हैं। तो वार्नर और पृथ्वी शॉ का ट्राई करने का मतलब है वहाँ से उनको बाहर करना, ठीक है। बाकी विराट कोहली को रख सकते हैं, ठीक है। फाफ डुप्लेसी और विराट कोहली इन दोनों में से किसी एक को ट्राई कर सकते हैं। अक्षर पटेल को रखना है, एम ब्रेसवेल को रख सकते हैं, आरसीबी का हो सकता, ठीक है, कहीं इनको जो है विकेट मिल सकता है। लेकिन देखिए ब्रेसवेल खेलते हैं कि नहीं। बाकी इनका जो मेन मेन बॉलर है वो देखिए, आरसीबी की फर्स्ट बॉलिंग होता है तो आप कोशिश कीजिएगा कि सिराज फर्स्ट बॉलिंग में फ्लॉप भी हो सकते हैं, ठीक है, फर्स्ट बॉलिंग में फ्लॉप भी हो सकते हैं। तो आप सिराज को अगर बाहर कर सकते हैं, या फिर सिराज यहाँ पे देखिए इनका जो बॉलर है सिराज, विली और हर्षल पटेल, ठीक है। तो सिराज और विली दोनों में से किसी एक को ट्राई कीजिएगा। बाकी हर्षल पटेल को रख सकते हैं, हर्षल पटेल विकेट निकाल लेते हैं, कभी कदार ये फ्लॉप होते हैं, बाकी हर मैच में इनको विकेट मिल ही जाता है लगभग। के शर्मा को रखना है, ठीक है, के शर्मा इनका बॉलर पिछले मैच में इनको विकेट नहीं मिला हुआ है, तो इस वाले मैच में ब्रेसवेल और के शर्मा इन दोनों में से किसी एक को ट्राई करेंगे अगर दोनों एक साथ खेलते हैं तो। बाकी मुकेश कुमार इनका बॉलर है दिल्ली का, ठीक है, पिछले दो मैचेस से ये ड्रीम टीम का हिस्सा है और कहीं तीसरे मैच में, लेकिन फिर भी इनको जो है कम परसेंट लोगों ने लिया हुआ है, ठीक है, लेकिन ये दो दो विकेट निकाल करके जा रहे हैं, इनको जो है ट्राई कर सकते हैं। अगर इनको ट्राई नहीं करना है तो आपको सीधा ट्राई करना है ए नॉर्जे को, और नॉर्जे जो है विकेट टेकर बॉलर है, भले ही दो मैच से फ्लॉप चल रहे हैं, कहीं इस इस बार जो है कम बैक करेगा तो सीधा विराट कोहली को और या फिर फाफ डु प्लेसिस को ये उड़ा करके लेकर के जाएगा, ठीक है।
और उसके बाद अगर आपको ट्राई करना, देखिए कुलदीप यादव, कुलदीप यादव दिल्ली का एक ये भी बॉलर है जो कि एक रिकॉर्ड बना दिया है, ऐसा इसका रिकॉर्ड ही नहीं है जो लगातार ऐसे फ्लॉप चला जाए, ठीक है। पृथ्वी शॉ और कुलदीप यादव दिल्ली का इस साल स्थिति खराब चल रहा है, ठीक है। पिछले साल दिल्ली का स्थिति बहुत ही अच्छा था और जिसमें कुलदीप यादव का बहुत बड़ा योगदान था, कप्तान वाइस कप्तान ये बनता था कुलदीप यादव। तो ट्राई कर सकते हैं, एक से दो मैच में ट्राई कर सकते हैं, विकेट कहीं मिले इनको, ठीक है। लेकिन देखिएगा कुलदीप यादव फिर अक्षर पटेल, ऐसा तो पिच नहीं है कि दोनों एक साथ आ जाए ड्रीम टीम में। पिच जो है रिकॉर्ड के अनुसार जो है फास्टर बॉलर यहाँ पे ज़्यादा विकेट निकाले हुए हैं और स्पिनर जो है आपको ज़्यादा से ज़्यादा ट्राई करना है तो एक एक स्पिनर ही ट्राई करना है, ठीक है। इससे ज़्यादा आपको स्पिनर ट्राई नहीं करना है, टीम जो है गलत हो जाएगा, ठीक है। फिर भी कुछ भी हो सकता है, ग्रैंड लीग है, नसीब की बात है, तो कुछ भी हो सकता है, अगर आप चाहें तो ट्राई कर सकते हैं, ठीक है। बाकी देखिए डब्लू पार्नेल, डी विली और यहाँ पे बॉलिंग सेक्शन में आपको जो सिराज नॉर्जे, ठीक है, इन दोनों को रख रहे हैं तो फिर हर्षल पटेल को ड्रॉप करके विली को हर्षल पटेल को ड्रॉप करके और यहाँ पे डब्लू पार्नेल को यहाँ पे रखेंगे। उसके बाद आपको रखना है तो मुकेश कुमार को रखना है, ठीक है। उसके बाद देखिए खलील अहमद खेलते हैं तो खलील अहमद को रखिएगा और फिर यहाँ पे अक्षर पटेल को रखना है। और ऑलराउंडर सेक्शन में देखिए आरसीबी की बैटिंग होता है तो मैक्सवेल और पटेल दोनों को लेकर के चल सकते हैं। अगर आरसीबी की बॉलिंग होता है तो किसी एक को लेकर के जा सकते हैं, ठीक है। और मैक्सवेल जो है अपना जो है पारी खेल चुके हैं, हो सकता है अब ये फ्लॉप भी हो, ठीक है। बड़ी पारी तो बहुत कम चांस है, लगातार दो बार ये खेले, इनका रिकॉर्ड है लगातार दो बार बड़ी पारी नहीं खेले हैं, ठीक है। उसके बाद देखिए आर पॉवेल जो है कम बैक कर सकते हैं। अभी इनका जो है बैटिंग दिल्ली का जो पिछला रिकॉर्ड था उसके हिसाब से नहीं आया है, तो पॉवेल को ट्राई कर सकता है। मनीष पांडे को ट्राई कब करना है, जब फर्स्ट बैटिंग हो तभी ट्राई करना है, ठीक है। अब देखिए बैटिंग सेकंड में भी अगर चाहे तो मनीष पांडे को ट्राई करेंगे, पृथ्वी शॉ को ड्रॉप कर रहे हैं तो ट्राई करेंगे, क्योंकि पृथ्वी शॉ फ्लॉप चल रहे हैं। अगर आप जिस टीम में रखे हैं तो इस तरह से आप उनको ड्रॉप कर, मतलब कि रखे हैं तो ड्रॉप कर सकते हैं, ठीक है फ्रेंड। और यहाँ पे कप्तान और वाइस कप्तान, कप्तान और वाइस कप्तान का बात किया जाए तो पिच तो यही बोल रहा है कि आपको विराट कोहली को बनाना है, रिकॉर्ड यही बोल रहा है विराट कोहली, फाफ डुप्लेसी, इन इनको लेकर के चलना है, ठीक है, सिराज को लेकर के चलना है। तो रिकॉर्ड के अनुसार अगर आप चाहें तो ऐसे बना सकते हैं। बाकी अगर ग्रैंड लीग के अनुसार अगर कुछ अलग करना चाहते हैं तो पृथ्वी शॉ को वाइस कप्तान कर सकते हैं। फ्लॉप चल रहा है कहीं ये, ये आपको पॉइंट दे करके चला जाए, ठीक है। एक यही एक प्लेयर है जो कि दे सकता है ओपनर को, ठीक है। उसके बाद अगर आपको दूसरा कोई प्लेयर है ही नहीं जो आपको इस तरह से करके दे दे, ठीक है।
दिनेश कार्तिक बने हैं रिकॉर्ड के अनुसार पीछे लड़ते हैं। ये कभी कभार होता है दिनेश कार्तिक ऐसे कर जाए, ठीक है, इनका कोई रिकॉर्ड नहीं है, हर बार ये कप्तान बन जाए, नसीब से कभी बन जाएंगे तो कोई ज़रूरत नहीं है। दिनेश कार्तिक को टीम में ही रखना बड़ी बात है, कप्तान बनाना कुछ अलग हो जाएगा, ठीक है। अगर दिल्ली के तरफ से अगर टीम लगा रहे हैं फ्रेंड तो सीधा आप देखिए, अगर ऐसे भी टीम लगा सकते हैं, वार्नर, पृथ्वी शॉ, उसके बाद नॉर्जे, कुलदीप यादव, मुकेश कुमार, ये इस तरह से रख सकते हैं। और पटेल, ये प्लेयर जो है दिल्ली के तरफ से एक साथ रख सकते हैं। फिर आपको जो है बेंगलोर को जो है ड्रॉप करना होगा, ठीक है, बेंगलोर को ड्रॉप कर सकते हैं तो यहाँ पे विराट कोहली, फाफ डुप्लेसिस दोनों को ड्रॉप मार सकते हैं, या फिर एक में विराट कोहली को रख करके डुप्लेसिस को ड्रॉप कर सकते हैं, ठीक है, ऐसे ऐसे कर सकते हैं। उसके बाद इनका जो है आरसीबी का ब्रेसवेल और मैक्सवेल, इन दोनों में से किसी एक को ट्राई करके, बॉलर तो इनको रखना ही रखना होगा, बॉलर रख सकते हैं बाकी, क्योंकि दिल्ली का जो है पृथ्वी शॉ फर्स्ट बैटिंग होता है तो बहुत जल्दी आउट हो जाते हैं, ये भी ध्यान दीजिएगा। बहुत पाँच छः ओवर सात ओवर खेलेंगे ये प्लेयर अपना चालीस पचास रन मार करके आउट हो जाता है ऐसे, ठीक है। तो आपको बॉलर इनका वेली को रख सकते हैं, सिराज को फर्स्ट बॉलिंग में अगर होता है तो रिक्स ले सकते हैं, छोड़ सकते हैं, और के शर्मा को रख सकते हैं, इस तरह से इनका रख सकते हैं, ठीक है फ्रेंड। तो वीडियो को एक लाइक, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा।